दोस्तों imagine करें और सोचें कि आप एक visually impaired person आप देख नहीं सकते और आपके दोस्त आकर आपको ये कहते हैं कि तुम देखने सकते इसलिए आपके साथ खेल भी नहीं सकते तुम देखने सकते इसलिए हम आपके साथ classroom में नहीं बैठ सकते society वाले आकर आपके माबाप को ये कहें कि ये विकार का बच्चा है ये आपके कुछ काम नहीं आने वाला इसे बड़ा मत करो तो सोचे दोस्तों उस वक्त आपके और आपके माबाप के उपर क्या बीटती होगी बहुत दर्द होता होगा दिल में चोड लगती होगी और आप सोचते कि सारी जिन्दकी की problems सिर्फ मेरे उपर ही क्यों मैंने क्या बुना किया है सिर्फ मैं ही क्यों इस तरीके से आप excuses द यही इंडिया के एक बंदे के साथ हुआ जिसने इन सारी स्ट्रगर से लड़कर और विजुली इंपेड होने के बावजूद भी बना दी करोरों की कंपनी जिनका नाम है श्रीकांत बोला और इनके उपर आज बहुत ही बड़ी फिल्म बनी है जिसका नाम है श्रीकांत जि श्रीकांत का जन्मा 1991 में अंधर प्रदेश में हुआ था उन्होंने अपने बच्पन में बहुत ज़्यादे स्रागल किया जब श्रीकांत का जन्मा हुआ तब रिष्टेदार और सोसेटे वालों ने आकर उनके माबाप को यह कहा कि यह किसी काम का नहीं है इसे फैंक दो इ मिलाया और पढ़ाया वो पढ़ाय में बहुत ही तेज बन गए थे विज्यली इंपेड होने के कारण लोग उने खिरने से मना कर देते थे और इतना ही नहीं उन्हें कलास में आखरी बेंच पर बिठाय जाता थे सोसाइटी ने हर दिन हर पल उनका मोटिवेशन किराने की को लेकिन वो रूके नहीं और वो देस्ट्री में हाई स्ट्रेंग से पास हुए शिरिकांत 10 के बाद साइंस पढ़ना चाहते थे लेकिन विज्यली इंपेड होने के कारण उन्हें साइंस में एडमिशन नहीं मिल पारा थे कहते थे कि इसमें चार्ट वकिरा देख के पढ़न होता है तुम नहीं करपाऊगे लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी उन्होंने अपने आवाज उठाई और कॉल्ट में केस किया और उनकी जित के कारण उन्हें साइंस में एडमिशन लेना पड़ा उन्होंने 12 में बहुत यह अची नंबर प्राप्त कि उसके बाद उन्होंने अमेरिका में MIT में admission लिया MIT वो college जिनका नाम दुनिया के top 3 colleges में आता है अमेरिका के MIT से graduation के पढ़ाई पूरी करने के बाद लाखो का package छोड़कर श्रीकांद वापस भरत आ गए और साल 2012 में उन्होंने बोलेंट इंडस्रीज की शुरुआत की राज्शमानी के podcast में उन्हें ये पूछा गया कि क्यों MIT ने बड़ी college छोड़कर भरत आ गए क्या आपको वहाँ पर job नहीं मिला है थी तो उन्होंने बड़ी प्यार से कहा कि ऐसा बिलकुल भी नहीं वहाँ पर job तो हमेशा मिलती ही लेकिन मुझे जॉब नहीं करने थी मुझे किसी के अंडर काम नहीं करना था मुझे किसी और के rules फॉलो नहीं करने थे मैं एक leader बनना चाहता था इसलिए मैंने खुद की company बनाई मैं मेरी देसे हजारों लोगों को रूज़गार देना चाहता था इसे विजन और इसी सिद्ध ने उन्हें देश का पहला और सबसे बड़ा विजुली इंपेर्ड बिजनेसमेन बता दे आपको बता दे कि इनकी company में कतन ताठा और डॉक्टर एपी जब्दू कराम जैसे लोगों ने इन्वेस्ट किया था और आज इनकी company की net worth 500 करोर क्रॉस कर चुदी है और आज वो अपनी जिन्दगी को नेतर रहिन होने के बावजूद भी बहुती खुशी से बिताते हैं 200 श्रिकांत बोला की कहाने से आप इस सीख सकते है कि अगर आपके अंदर कुछ करने की भूख है कुछ बनने की चाहत है तो आपको दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोख सकती जब एक visually impaired नेतर रहिन बंदा अपनी जिन्दगी में करोरों की कमने बना सकता है 10 और 12 में 90 प्लस परसन ला सकता है तो आपको कौन रोख राए आपके पास हाथ है पेर है आँके है दिमाग है और क्या चाहिए आपको सफल बनने के लिए चीज़े हमेशा पहले से ही आसान होते बस हम उसे सोच सोच कर बड़ा बना देते हैं जब भी आपको जिन्दगी में एक्सक्यूजेस देने का मन करे तो आप इस बन्दे को याद कर लेना जो इतनी सारी परिशानियों के बाद भी मेहनत करना नहीं छोड़ता और आज भी वो दिन रात मेहनत करते हैं इनकी जिन्दगी के उपर में एक सुन्दे साकोड कहना चाहूंगा डड़ मुझे भी लगा फासला देखकर पर मैं बढ़ता गया रास्ता देखकर खुद बाखुद मेरे नजदेक आती गई मेरी मनजिल मेरा होसला देखकर आई होब ये वीडियो आपकी जिन्दगी में कुछ बदला हो लाएगा मिलते हैं किसी शांदर मोटिवेशनल वीडियो में तिल दैं गुड़ बाई